सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ lauki ki kheer की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर करें। तो आइए देखते हैं ये lauki ki kheer कैसे बनेगी। lauki ki kheer बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक के जी लौकी ले रखी है। लौकी के छिलके हमने पहले से उतार दिए थे और इसके अंदर का जो गूदा भाग है, सफ़ेद भाग, उसे भी हमने काट कर पहले से निकाल दिया था। अब हम लौकी को ग्रेटर में ग्रेट कर लेंगे। आप यहाँ पर कड़ी लौकी का इस्तेमाल मत करिएगा, मुलायम लौकी लीजिएगा खीर बनाने के लिए। अब हम लौकी को इस ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। आपने बहुत सारी खीर खाई होगी, पर आप इस तरह से अब lauki ki kheer बनाकर खाइएगा। ये खीर खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होती है। और ये देखिए, हमने पूरी लौकी को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब हमें लौकी को पकाना है, तो उसके लिए हमने कढ़ाई को हीट होने के लिए रख दिया है। कढ़ाई अच्छे से गर्म हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे थ्री टेबल स्पून के लगभग देसी घी। घी को अभी हम मेल्ट होने देंगे। घी मेल्ट हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे ग्रेट की हुई लौकी को। लौकी को डालने के बाद इसे हम चलाते हुए अच्छे से मिला देंगे। लौकी को आप घी में ही कुक करिएगा, तेल में मत कुक करिएगा, नहीं तो खीर खाने में अच्छी नहीं आएगी। जब हम लौकी को घी में पकाते हैं तो खीर हमारी बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए, लौकी को हमने चलाते हुए अच्छे से मिला दिया है। हमें इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाना है, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है। लौकी हमारी काफ़ी मुलायम है, इसलिए ये बहुत जल्दी से गल जाएगी। और ये देखिए, लौकी हमारी लगभग गल गई है। अभी हमें इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर बराबर चलाते हुए पकाना है। इससे पहले मैं आपके साथ lauki Barfi, लौकी का जूस और लौकी की सब्जी की रेसिपी को शेयर कर चुकी हूँ। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है वीडियो के लास्ट में, आप उन वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं। और ये देखिए, लौकी हमारी पक के तैयार हो गई है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे हाफ लीटर दूध। दूध को डालने के बाद इसे हम अच्छे से चलाते हुए मिला देंगे। अब इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे। लौकी बहुत सारे पोषक तत्वों से भरपूर होती है, पाचन क्रिया को भी दुरुस्त रखती है। मधुमेह के रोगियों के लिए लौकी किसी वरदान से कम नहीं है। कोलेस्ट्रॉल को भी लौकी कंट्रोल करती है। जब इसकी हम खीर बनाकर खाते हैं तो हमारी खीर भी बहुत ही टेस्टी और हेल्दी हो जाती है। और ये देखिए, खीर हमारी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। अभी हमें इसे और पकाना है मीडियम टू लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए। इसे हम हाई फ्लेम पर नहीं पकाएंगे, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाएंगे। और ये जो साइड से मलाई लग रही है इसे भी हम हटाते जाएंगे। ये मलाई जब हमारी खीर में जाएगी तो हमारी खीर और भी टेस्टी हो जाएगी। अब हम खीर में ऐड करेंगे वन पिंच ग्रीन कलर।
अगर आप फूड कलर नहीं खाते हैं तो आप इसमें कलर को स्किप कर दीजिएगा, बिना इसके भी हमारी खीर बनके तैयार हो जाएगी। लौकी की खीर बन रही है इसलिए हमने इसमें फूड कलर का इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम ऐड करेंगे चार कुटी हुई इलायची। आप यहाँ पर इलायची की जगह पर रोज़ वाटर या फिर केवड़ा वाटर भी डाल सकते हैं खुशबू के लिए। इलायची को भी अच्छे से मिला देंगे चलाते हुए। अभी तक हमने इसमें शुगर नहीं डाली है। अगर हम शुगर पहले से डाल देंगे तो इसमें जो दूध पड़ा हुआ है वो दूध कढ़ाई के तले में चिपकने लगेगा, इसलिए हम चीनी को बाद में ऐड करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे चिरौंजी, काजू, बादाम और कटे हुए पिस्ता। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। अब हम ड्राई फ्रूट्स को भी अच्छे से मिला देंगे चलाते हुए। आप इस खीर को व्रत में भी बनाकर खा सकते हैं। ये खीर खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होती है। अब इसमें हम ऐड करेंगे 50 ग्राम शुगर। शुगर की क्वांटिटी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगी, जैसा मीठा आप पसंद करते हो। चीनी को भी चलाते हुए अच्छे से मिला देंगे। चीनी डालने के बाद इसे हम पाँच मिनट तक और पकाएंगे कंटिन्यू चलाते हुए। खीर को बनाते समय आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि लौकी को पहले से ग्रेट कर लीजिएगा और इसे पका लीजिएगा, तभी आप इसकी खीर बनाइएगा। इससे हमारी जो खीर है बहुत ही टेस्टी बनती है। और आप इसे हाई फ्लेम पर मत पकाइएगा, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही पकाइएगा कंटिन्यू चलाते हुए। और ये हमारी खीर पक के तैयार हो गई है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। अभी ये ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो जाएगी। अब हम खीर को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। खीर को हमने इस बाउल में सर्व कर लिया है। अब हम खीर की गार्निशिंग करेंगे। तो गार्निशिंग के लिए हमने यहाँ पर लिया है कटे हुए बादाम और पिस्ता। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसे किसी भी ड्राई फ्रूट से गार्निश कर सकते हैं। और ये हमने खीर को अच्छे से गार्निश कर लिया है। खीर सर्व करने के लिए तैयार है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और साथ ही अगर आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए। और मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहते हैं। Thank you.